दोस्तों, कुछ महीने पहले मेरे चैनल के एक वीडियो में अरूप घोष नाम के व्यूअर ने रिक्वेस्ट किया कि मैं अपने बोर्डिंग स्कूल एक्सपीरियंसेस के बारे में बताऊं आपको कि क्यों मैंने एक हॉस्टल में पढ़ने का निर्णय लिया और क्या रिस्पॉन्स रहा मेरे पेरेंट्स का। अच्छा सवाल है अरूप, शुक्रिया। और क्योंकि मैं अपने बोर्डिंग स्कूल एक्सपीरियंसेस को बहुत ही महत्वपूर्ण मानता हूं अपने आइडेंटिटी और कॉन्फिडेंस को शेप करने में, तो मैंने सोचा कि आज इस विषय के बारे में थोड़ा बताऊं आप सबको। और नहीं अरूप, मेरा boarding school में पढ़ने मेरे फादर टॉम ऑल्टर के करियर से जुड़ा फैसला बिल्कुल नहीं था। सच तो ये है कि मैंने खुद अपने पेरेंट्स से आठवीं कक्षा में कहा कि मुझे वापस boarding school जाना है। मैं पक चुका था बॉम्बे, जैसे कि उस शहर को जाना जाता था 1994 में, कि बिगड़े हुए रईस बच्चों के स्कूल से, और मुझे मसूरी की याद बहुत आ रही थी उस समय। जैसे कि मैंने अपने कई वीडियोस में बताया आपको, मसूरी में हमारा घर भी है और मेरे बचपन के काफ़ी साल वहां पे कटे। केजी से लेके क्लास फोर तक और फिर क्लास सिक्स से एट तक मैं मुंबई में था। बचपन की यादें जुड़ी थी Woodstock School से। हालांकि उस समय मैं एज अ डे स्कॉलर पढ़ रहा था, नॉट एज अ बोर्डर। दोस्तों, मैं अपने आप को काफ़ी इंडिपेंडेंट मानता हूँ। मैं खुद की डिसीजंस लेता हूँ और मेरी कोशिश रही है बहुत सालों से कि औरों के बातों को अपने व्यूज़ और चॉइसेस को इन्फ्लुएंस ना होने दूँ, और ना ही मुझे अपनी लाइफ के डिसीजंस का दुख है। जिंदगी बड़ी छोटी है दोस्तों, मेरा ये मानना है। और इस आइडियोलॉजी को शेप करने में मैं अपने पेरेंट्स के एक फैसले का शुक्रगुजार हूँ, जब उन्होंने 1994 में मुझे वापस Woodstock School भेजने का डिसीजन लिया, मेरे कहने पे। 1995 से 1999 तक मैं हाई स्कूल के चार साल किए मैंने as a boarder at Woodstock. इससे पहले पांचवी कक्षा के सिर्फ दो महीने के लिए मैं हॉस्टल में रह चुका था। वुडस्टॉक लौटने के बाद और हॉस्टल में रहते समय मैंने एक चीज सीखी कि अपने आप के लिए वक्त निकालना कितना इंपॉर्टेंट है। boarding school की एक सच्चाई है कि आपको मी टाइम बहुत रेयरली मिलता है। मतलब एक boarding school में अकेला रहना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होता है, क्योंकि हर वक्त आपके पास इतने सारे स्टूडेंट्स होते हैं। आपको एक रूम शेयर करना पड़ता है, कभी दस लड़कों के साथ तो कभी दो तीन, depending on which class you are studying in. आप सुबह नहाने जाते हो तो शावर्स अक्सर ऑलरेडी फुल होते हैं। आप नाश्ते के लिए जाओ तो कैंटीन में ऑलरेडी स्टूडेंट्स खा रहे हैं। आप किसी भी सोशल गैदरिंग के लिए जाओ तो भीड़ जमी होती है। This is the way boarding school is.
अब दोस्तों, इस भीड़ से थोड़ी छुटकारा पाने के लिए मैं सुबह जल्दी उठ के स्कूल के लिए तैयार होता था, क्लास टेन से। वुडस्टॉक में हमारी हॉस्टल से स्कूल बिल्डिंग की रिपोर्टिंग सुबह साढ़े आठ की थी, मगर म्यूजिक लेसन्स लेने वाले स्टूडेंट्स को जल्दी पहुंचना पड़ता था। मैं कोई भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट नहीं बजाता था, लेकिन चंद पल के सुकून के लिए मैंने भी स्कूल जल्दी पहुंचने का डिसीजन लिया। और उन पंद्रह मिनट्स तक जो हॉस्टल से मेन स्कूल तक चलने की दूरी थी, वो भी ऐसी चढ़ाई पे मैंने बड़ा एंजॉय किया, क्योंकि आसपास 400 स्टूडेंट्स नहीं थे उस समय सुबह। The second thing I learned about boarding school वो था इंडिपेंडेंट होना। दोस्तों, हॉस्टल में आपको जल्दी ये सीखना पड़ता है और कॉन्फिडेंट होना भी। ये सच है कि आपके पास डॉर्म पेरेंट्स और टीचर्स, सुपरवाइजर्स और एडवाइजर्स हो, एडवाइजर्स होते हैं, मगर आपको खुद के डिसीजंस लेने पड़ते हैं boarding school. इसका गलत मतलब मत निकालिए, मगर जब वो समय आता है कि आपको अपने पेरेंट्स की सलाह या राय नहीं लेनी पड़ती है एज अ स्टूडेंट, उससे मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ा and it made me a tougher person. तीसरी चीज जो मैंने सीखी वो था अलग तरह के लोगों को अकोमोडेट और रिस्पेक्ट करना। वुडस्टॉक में कई देशों के स्टूडेंट्स पढ़ते थे और इंडियन स्टूडेंट्स भी इंडिया के अलग कोने से आते थे। अलग देश और धर्म के स्टूडेंट्स के साथ रहना और उनसे दोस्ती बनाने के लिए ये इंपॉर्टेंट है कि आप सबसे घुल मिले, और कोई तरीका नहीं है। इसीलिए मुझे जल्दी समझ आया कि लोगों को जज ना करो और सबको अकोमोडेट करो। मैंने आजमा लिया कि एक रूममेट को किस चीज से दिक्कत होती थी या फ्रस्ट्रेशन, और कैसे रूममेट्स को जगह देना इंपॉर्टेंट है एक छोटे कमरे में भी। बचपन में एक भाई या बहन के साथ रूम शेयर करना एक बात है, और हॉस्टल में एक बांग्लादेशी, एक कोरियन, एक नेपाली और एक अमेरिकन के साथ कुछ बिल्कुल अलग। हाई स्कूल के उन चार सालों में मेरा नजरिया बदला इस दुनिया को लेके, क्योंकि मुझे ऐसे लोगों से बात करने का मौका मिला अपने पेरेंट्स के सपोर्ट से और Woodstock School की वजह से। जब 18 साल की उम्र में मैं इंडिया से अमेरिका चला गया कॉलेज पढ़ने, तो मैं एक नया देश और नए चैलेंजेस का सामना करने के लिए बिल्कुल तैयार था। उन चार साल में boarding school में रहकर मैंने अलग तरह के लोगों से डील करना सीखा और ये एक्सपीरियंसेस मेरे कॉलेज के अगले साढ़े तीन साल में बहुत ही महत्वपूर्ण रहे और इसके लिए मैं आज तक boarding school का शुक्रगुजार हूँ। दोस्तों, अगर आपके पास मेरी boarding school life को लेके कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए और आगे किस टॉपिक्स पे आप मुझसे सुनना चाहेंगे वो भी लिख लीजिए। चलता हूं दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।